दोस्तों अल्कोहल के कंजप्शन से बहुत सी बिमारिया होती है ये तो आप सभी लोग जानते होंगे और इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ भी है कि कौन-कौन से बिमारिया होती है तो आप जाकर वो भी देख सकते हैं और आप मेंसे बहुत सारे लोग पीने वाले अल्कोहल के बहुत सारे टैप्स के बारे में जानते होंगे जैसे कि विस्की, रम, बीर, रेड़ वाइन, वाइट वाइन पर क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा वाइन भी होता है जिसे स्नेक वाइन कहा जाता है और इस वाइन को जिन्दा सांप से बनाया जाता है तो आगे देखते रहे इस वीडियो को, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये वाइन कहां और कैसे बनाया जाता है हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो रोट्टू, अ चैनल वेर यूविल गेट एवरेटिंग, तो आईए देखते हैं इसनेक वाइन मेंली दो परकार के होते है पहला एस टिप्ट, जिसको बनाने में पूरे सांप का इस्तमाल किया जाता है और दूसरा मिक्स्ट, जहां पर सांप के बलड का या फिर उसके बॉडी पार्ट्स का इस्तमाल किया जाता है वाइन को बनाने के लिए अब जो पहले टाइप का सनेक वाइन है, उसको मेंली दो तरीके से बनाया जाता है अब जो पहला तरीका है उसमें जिन्दा साप को पकरके बीच से काटा जाता है ताकि उस साप के digestive track को हटाया जा सके अगर ऐसा नहीं किया गया तो wine का flavor खराब हो सकता है अब बीच से काटने का मतलब दो टुकरों में काटना नहीं है बलकि सर के थोड़ा सा नीचे से पूच तक एक कट लगाया जाता है ताकि वो साप काटे जाने के बाद भी जिन्दा रहे अब उस कटे हुए साप को अलकोहल या wine में धो कर सीशे के jar में रखा जाता है और उसके उपर से rice wine या फिर grain wine डाला जाता है और तब तक वो साप जिन्दा ही रहता है पर sometimes इस प्रोसेस में साप मर भी जाता है और उस मरे हुए साप का भी इस्तमाल किया जाता है और फिर उस jar के ढकन को बंद करके कुछ महीनों के लिए रख दिया जाता है ये duration at least तीन महीने का होता है पर इससे जाता दिन भी उस wine को preserve किया जाता है और इस duration के बाद ही वो wine पीने लायक होता है अब जो snake wine बनाने का दूसरा process है वो थोरा सा complicated है जिसमें साप को पकर के सबसे पहले तीन चार दिनों के लिए भूखा रखा जाता है उसके बाद उस साप को एक सीसे के जार में थोरे से rice wine के साथ डाला जाता है ताकि वो साप उस rice wine को पीए और उल्टी कर दे जिससे कि उसका पूरा digestive track clean हो जाता है अब इस process के बाद साप को निकाल कर एक fresh jar में डाला जाता है और फिर उसमें fresh rice wine डाला जाता है और फिर ढखकन को बंद करके उस jar को रख दिया जाता है और इस दोरान वो साप उसी jar के अंदर मर जाता है अब उस jar में साप के साथ चाथ बहुत सारे cases में दूसरे जानवर को भी रखा जाता है जैसे कि lizard, scorpion या फिर दूसरे medicinal herbs को भी रखा जाता है ताकि उस wine का flavor enhance हो सके और उसका medicinal quality बढ़ सके अब यहाँ पर मैंने medicinal quality इसलिए बोला है क्योंकि snake wine को alcohol या फिर liquor के रूप में तो पिया ही जाता है पर as a medicine भी उसे पिया जाता है Chinese culture में ऐसी मान्यता है कि साप के body parts से बहुत सारे बिमारियों का इलाज हो सकता है जैसे कि बालों का जहरना, बदन दर्द, कम दिखाई देना और ये भी माना जाता है कि साप के जहर से cancer तक ठिक हो सकता है अब ऐसा नहीं है कि आप किसी cancer percent को साप का जहर पिला दो बलकि ये सिर्फ मान्यता है तो इन ही कारणों से snake wine चाइना और वियतनाम में ज़्यादा मिलता है पर इन दोनों countries के साथ ही snake wine पूरे southern Asia में मिलता है including India गोवा में भी आपको snake wine बहुत सारे जगों पर मिल जाएगा पर चाइना और वियतनाम में ये open market में मिलता है जैसे हमारे यहाँ सबजीयां बिखती है अब snake wine का जो दूसरा type है जो मैंने आपको पहले ही बताया था वो है mixed जहाँ पर साप के body parts का या फिर उसके blood का इस्तमाल किया जाता है जिसमें की आप सबसे पहले एक glass में wine डालते हैं और फिर उसी glass में जिन्दा साप को काट कर उसका blood या फिर body fluid डाला जाता है और तुरंथ ही पी लिया जाता है अब इसके भी कुछ different types होते हैं जैसे की snake bile wine जिसमें की साप के gull bladder को काट कर alcohol या wine में preserve करके रखा जाता है और बाद में consume किया जाता है और एक दूसरा होता है snake heart wine जहाँ पर जिन्दा साप के दिल धरकते हुए दिल को निकाल कर wine में रखके preserve किया जाता है और फिर बाद में consume किया जाता है इन सभी wine को लोग अकसर अपना health और virality improve करने के लिए पीते हैं चाइना में snake wine की ही तरह दूसरे जानवरों के भी wine मिलते हैं जैसे की baby mouse wine जिसे छोटे छोटे चूहों के बच्चों से बनाया जाता है lizard wine और scorpion wine अब snake wine को लेकर आपके दिमाग में दो questions आते होंगे पहला की अगर snake उस wine में बच जाता है तो क्या वो पीने वाले को काट लेगा और दूसरा की उस साप के जहर का क्या होता है जो wine में रहता है तो पहले question का answer है की ज़्यादा तर मामलों में ऐसा नहीं होता है पर 2013 में चाइना में एक ऐसा case आया था की एक woman को उस साप ने काट लिया था जो की wine के अंदर तीन महीने से बंद था अब इसका simple reason ये बताया जा रहा है की साप आसानी से hibernate कर सकते है तो हो सकता है उस साप ने मरने की जगा खुद को hibernate कर लिया हो जिससे की वो तीन महीनों तक जिन्दा रह पाया पर इसके अलावा इसी तरह का कोई भी दूसरा case आज तक सामने नहीं आया है 2018 में इसी से related एक case आया था की एक औरत ने online snake मंगवाया ताकि वो wine बना सके पर उससे पहले ही उस snake ने उस औरत को काट लिया और उसकी मृत्यू हो गई और दूसरे question का answer है snake अपना जहर या venom जो भी उस wine में release करता है उस venom को wine में मौजूद ethanol खतम कर देता है और इसी process के लिए उस wine को preserve करके 3-4 महीनों के लिए रखा जाता है अब एक last question निकल के आता है कि क्या आप snake wine को एक country से दूसरे country में ले जा सकते है तो इसका answer है कि हर country का अपना अपना animal law होता है तो आप कुछ countries में ले जा सकते हैं और कुछ countries में नहीं क्योंकि snake wine बनाने के लिए कुछ साफों के endangered species का इस्तमाल किया जाता है जो की विलुक्त होने के गगार पर है तो इसलिए कुछ country ने इन्हें ban कर रखा है तो मैं उमीद करता हूँ कि आप जान गए होंगे कि snake wine कैसे बनता है और इसका इस्तमाल क्यों किया जाता है तो बस आज का ये वीडियो यहीं पर खत्म होता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शियर ज़रूर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ऐसे ही नौलेजफूल वीडियो जिंदी में देखने के लिए और साथ ही नीचे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा